नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त 28 फरवरी रविवार सुबह सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। देश में कोरोना वैक्सीनेशन का तीसरा फेज 1 मार्च से शुरू हो रहा है। इस फेज में प्राइवेट अस्पतालों को भी शामिल किया गया है, लेकिन यहां वैक्सीन लगवाने वालों को पैसे चुकाने होंगे। न्यूज एजेंसी ने सूत्रों के हवाले से बताया है कि प्राइवेट अस्पतालों में वैक्सीन लगवाने वालों को 250 रुपए चुकाने पड़ेंगे। इससे अस्पतालों के सर्विस चार्ज भी शामिल होंगे। और उधर गुजरात में तो राज्य सरकार ने ऐलान भी कर दिया कि प्राइवेट अस्पतालों में टीके के 250 रुपए ही लिए जाएंगे। राजस्थान हाईकोर्ट बार एसोसिएशन जयपुर के अध्यक्ष पद पर भुवनेश शर्मा ने जीत दर्ज की। भुवनेश शर्मा ने महेंद्र शांडिल्य को 55 वोट से हराया है। भुवनेश शर्मा को 1619 वोट मिले, जबकि शांडिल्य को 1564 वोट के साथ दूसरे स्थान पर रहे। गिरिराज शर्मा महासचिव पद पर जीते हैं और इसी तरह उपाध्यक्ष के दो पदों पर निधि खंडेलवाल और भरत यादव, संयुक्त सचिव के पद पर विवेक शर्मा, कोषाध्यक्ष के पद पर विवेक जोशी, पुस्तकालय सचिव के पद पर राजाराम चौधरी और सांस्कृतिक सचिव के पद पर दीप्ति जैन विजयी रहे। संयुक्त पुस्तकालय सचिव के पद पर हितेश बागड़ी निर्विरोध निर्वाचित हुए। राजस्थान सरकार ने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के एक सौ तिरपन खिलाड़ियों को राजकीय सेवा में नियुक्ति देने का फैसला किया है। एक सरकारी प्रवक्ता के अनुसार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्य के खेलों को बढ़ावा देने व खेल प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने के लिए राजस्थान के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के एक सौ तिरपन खिलाड़ियों को राजकीय सेवा में विशेष आउट ऑफ टर्न नियुक्ति देने का निर्णय किया है। राजस्थान में कोरोना वायरस संक्रमण से शनिवार को एक और व्यक्ति की मौत हो गई, जिससे राज्य में इस संक्रमण से अब तक मरने वालों की संख्या दो हजार सात सौ सत्तासी हो गई है और वहीं 102 नए मामले आने से राज्य में संक्रमितों की अब तक कुल संख्या 3,20,180 हो गई है। जयपुर के वैशाली नगर में शहर के नामी hair transplant surgeon doctor Sunit Soni के घर में सुरंग बनाकर हुई चोरी की जांच पुलिस ने तेज कर दी है। शनिवार को पुलिस ने फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी टीम को भी बुलाया। एफएसएल टीम ने डॉक्टर के घर के ठीक पीछे वाले प्लॉट में पहुंचकर जांच की। प्लॉट में एक कमरा बना हुआ है। टीम ने उस कमरे और उसके पीछे बनी गैलरी की फर्श की खुदाई कराई और इसके लिए मौके पर छह सात मजदूर भी बुलाए गए। कांग्रेस ने किसान सभाओं से चार सीटों पर उपचुनाव के लिए प्रचार की शुरुआत कर दी है, लेकिन शनिवार को कांग्रेस के उपचुनाव के प्रचार अभियान से ज्यादा चर्चा सचिन पायलट फैक्टर की है। कांग्रेस ने 27 फरवरी को राजस्थान में चार सीटों पर होने वाले विधानसभा उपचुनाव से पहले किसान महापंचायत की। ये महापंचायत बीकानेर के श्री डूंगरगढ़ और चित्तौड़गढ़ के मातृकुंडिया में हुई। कांग्रेस ने इन सभाओं से चार सीटों पर उपचुनाव के लिए प्रचार की शुरुआत कर दी है। राजस्थान भाजपा में चल रही गुटबाजी और आपसी खींचतान के बीच भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया को महज एक सप्ताह के भीतर दोबारा दिल्ली जाना पड़ा है। पार्टी में सर्वमान्य नेता को लेकर चल रही लड़ाई के बीच पूनिया का अचानक दिल्ली जाना अहम माना जा रहा है। अपने दौरे में पूनिया ने राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की और राजस्थान के सियासी घटनाक्रम के बारे में जानकारी दी। नड्डा का 2 मार्च को जयपुर दौरा है और ऐसे में दौरे को लेकर भी पूनिया ने नड्डा से चर्चा की और साथ ही चार सीटों पर होने वाले उपचुनाव के संबंध में भी दोनों नेताओं के बीच बातचीत हुई।
और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्रीगंगानगर जिले में कोविड टीकाकरण का तीसरा चरण एक मार्च से शुरू होगा। इस संबंध में प्रदेश के मुख्य सचिव एवं स्वास्थ्य सचिव ने श्रीगंगानगर सहित प्रदेश के सभी जिला अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके तीसरे चरण को प्रारंभ करने से पूर्व तैयारियां करने के निर्देश दिए। वीसी के दौरान जिला कलेक्टर ने बताया कि जिले में समय रहते तीसरे चरण की सभी तैयारियां कर ली जाएगी। वीसी में पुलिस अधीक्षक राजन दुष्यंत, अतिरिक्त जिला कलेक्टर प्रशासन भवानी सिंह पवार सहित अन्य अधिकारी उपस्थित थे। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर एकता मंच की महिला शक्ति शाखा की ओर से 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में 10 दिन तक सोशल मीडिया संबंधी सजगता सहित 10 संदेश दिए जाएंगे। इस विशेष अभियान का आगाज कर दिया गया है और पहले दिन महिलाओं के अधिकारों को लेकर प्रश्नोत्तरी एवं स्लोगन प्रतियोगिता भी रखी गई। अभियान के पहले दिन रखे गए कार्यक्रम में अध्यक्ष मंजू गर्ग, मीना झूथरा, शिवानी गोयल, कमलेश आजाद, संगीता झूथरा, वीनू बंसल, आभा मित्तल, सुनीता अग्रवाल सहित अनेक महिलाएं उपस्थित थीं। हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय पर सीएमएचओ डॉक्टर नवनीत शर्मा ने जिला अस्पताल में चल रहे कौशल प्रसव दक्षता प्रशिक्षण की व्यवस्थाएं देखी। डॉक्टर शर्मा प्रतिभागियों से मिले और ट्रेनिंग में दी जा रही सुविधाओं, व्यवस्थाओं व अन्य जानकारी प्राप्त की। उन्होंने ट्रेनिंग को लेकर दिशा निर्देश दिए। उन्होंने प्रतिभागियों से ट्रेनिंग का अधिक से अधिक लाभ उठाने की बात कही। Nursing tutor Balveer Bhambu, nursing tutor Shrimati Raj Ulak, doctor Shipra Sharma, doctor N L Asedi, Shrimati Darshana Dhaka एवं श्रीमती परमजीत को ट्रेनिंग दे रही हैं। श्रीगंगानगर जिले के घूमड़वाली पुलिस थाना क्षेत्र के गांव फकीरावाली में स्थित एक परचून की दुकान से सोना चांदी के जेवरात चोरी हो गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। पुलिस के अनुसार गांव निवासी रमेश कुमार ने रिपोर्ट दी कि अज्ञात व्यक्ति उनकी दुकान का ताला तोड़कर सोने की अंगूठी व चांदी का नारियल चोरी करके ले गए। हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय पर बार संघ का शपथ ग्रहण समारोह टाउन स्थित जीएम रिसोर्ट में आयोजित किया गया। मुख्य अतिथि राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर के न्यायपति मनोज गर्ग, विशिष्ट अतिथि डीजे सूर्यप्रकाश काकड़ा, जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन, जिला पुलिस अधीक्षक प्रीति जैन थी। कार्यक्रम की अध्यक्षता बार संघ अध्यक्ष मंजिंद्र सिंह लेघा ने की। मुख्य अतिथि न्यायाधिपति मनोज गर्ग ने बार संघ के नवनियुक्त जिला बार संघ के जिलाध्यक्ष और बार संघ के अध्यक्ष मंजिंदर सिंह लेघा, उपाध्यक्ष राजकुमार बागड़ी, सचिव आत्माराम भादु, कोषाध्यक्ष राजेंद्र सिंह सेखो, पुस्तकालय अध्यक्ष नरेश बामणिया को शपथ दिलाई। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय के वार्ड नंबर एक में देवनगर में रहने वाली एक विवाहिता अपने दो बच्चों के साथ कहीं लापता हो गई। परिजनों ने अपने स्तर पर तलाश की, लेकिन विवाहिता का कोई पता नहीं चल पाया। पुरानी आबादी पुलिस ने विवाहिता के पति की रिपोर्ट पर गुमशुदगी दर्ज की है। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर सरकारी अस्पताल में दो दर्जन से अधिक युवकों ने एक युवक पर हमला करके बुरी तरह से उसे घायल कर दिया। घायल को सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ। SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।